दोस्तों नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम भाई और बहनों। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि पुराने नोट और सिक्के अगर आप सही तरीके से बेचना चाहते हो और दोस्तों आप रियल Old Coin Buyer का नंबर लेना चाहते हो तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी लोगों के लिए बड़ी खुशखबरी लेकर आ चुका हूं। सबसे पहले तो दोस्तों वीडियो की शुरुआत में बताना चाहूँगा कि आज की इस वीडियो के माध्यम से आपसे रजिस्ट्रेशन फीस का एक रुपया भी नहीं लिया जा रहा है और नहीं आपसे कोई भी पैसा मांगा जाएगा। जो आपके पास में पुराने नोट और पुराने सिक्के हैं, अगर आप उनको सच में बेचना चाहते हो और एक रियल Old Coin Buyer से कांटेक्ट करना चाहते हो, Old Coin Exhibition में जाना चाहते हो, या दोस्तों आप घर पर बैठे ही अपने नोट और सिक्के बेचना चाहते हो, तो दोस्तों इसके बारे में आज हम इस वीडियो के अंदर संपूर्ण जानकारी देंगे। और विशेषकर दोस्तों आप सावधान रहिए, कोई भी अगर आपसे व्यक्ति ये बोलते हैं कि हम आपके नोट और सिक्के बिका देंगे लेकिन इसके लिए आपको रजिस्ट्रेशन फीस के लिए इतने हज़ार रुपये देने होंगे, तो दोस्तों ऐसे लोगों से आप सावधान रहिए, क्योंकि आजकल सोशल मीडिया पर ऐसे लोग यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा है वो घूम रहे हैं। दोस्तों यहाँ पर मेरे पास में बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया है कि हमने रजिस्ट्रेशन फीस इतने हज़ार रुपये जमा करा दिए हैं और हमारे नोट और सिक्के अभी तक नहीं बिके हैं। तो मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, किसानों, गरीब लोगों, आपसे मैं एक ही बात बोलना चाहूँगा कि प्लीज़ आप किसी भी व्यक्ति को रजिस्ट्रेशन फीस मत दीजिए। कोई व्यक्ति आपसे बोलते हैं कि इतनी आपकी रजिस्ट्रेशन फीस लगे तो आप ऐसा कुछ भी ना करें। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको रियल Old Coin Exhibition हो गया है, old coin museum, old coin market हैं, जहां पर दोस्तों आपको रियल में पुराने नोटों और सिक्कों की कितनी कीमत मिल सकती है और आपके जो पुराने नोट और सिक्के वो किस प्रकार से बिक सकते हैं, इसकी दोस्तों आपको संपूर्ण जानकारी दूंगा। क्योंकि दोस्तों मैं आपको कुछ एग्जांपल दिखाता हूं कि जैसे आपके पास में एक रुपये का सिर्फ आपके पास में एक ही पुराना सिक्का है तो आपको उनके बदले में कितने पैसे मिल सकते हैं। इसके लिए मैं आपको नंबर दूंगा Old Coin Buyer का और वहां से आप सीधा अपने संपर्क कर सकते हो और आप बिल्कुल घर पर बैठे ही नोट और सिक्के बेच सकते हो। जो दोस्तों आपको नंबर मिलेंगे वहां पर आपको सिर्फ नोट और सिक्के ही भेजने होंगे और आप उनसे बात भी खुलकर कर सकते हो। तो जिससे दोस्तों क्या होगा, आपके नोट और सिक्के बेचने के लिए वो आपसे एक से दो दिन के अंदर जल्दी कांटेक्ट भी कर लेंगे और जो भी आपके पास में जैसे एक सिक्का रहेंगे तो आपको पाँच लाख रुपए या दस लाख या पंद्रह लाख का जो आपको सिक्के की कीमत रहेगी वो दोस्तों Old Coin Buyer के द्वारा आपको हाथ यानी आपके घर पर आपको है वो पैसे देंगे। तो मेरे हिसाब से दोस्तों इससे बड़ी और कोई भी खुशखबरी नहीं आ सकती है। लेकिन दोस्तों वीडियो के नीचे यहाँ पर कुछ फ्रॉड लोग कमेंट करते हैं कि आप इस कंपनी में बेच दीजिए, ये मेरा नंबर है, आप इस पर रजिस्ट्रेशन फीस दीजिए। तो दोस्तों आप ऐसा बिल्कुल भी ना करें। आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक पूरा देखिए, जहाँ पर मैं आपको कहीं पर भी Old Coin Buyer का नंबर दे सकता हूँ और यहाँ पर दोस्तों मैं आपको संपूर्ण जानकारी यहाँ पर देने वाला हूँ। तो मैं दोस्तों मैं आपको एक और जानकारी दूंगा कि जो अभी करंट के अंदर Old Coin Exhibition चल रहे हैं वो अभी दिल्ली के अंदर भी Old Coin Exhibition चालू हैं और कोलकाता के अंदर भी Old Coin Exhibition चालू हैं और वेस्ट बंगाल यानी साउथ इंडियन एंड साउथ की तरफ से भी यहाँ पर वेस्ट बंगाल हो गया, तेलंगाना है, मणिपुर है और गोवा साइड में भी हैं और कुछ यहाँ पर मतलब अलग अलग बाहरी देशों से भी यहाँ पर old coin exhibition चल रहे हैं। विशेषकर दोस्तों, इन नोटों और सिक्कों के अंदर क्या होता है, एक करेंसी चलती है और वहाँ पर जब पुराने नोट और सिक्के जब ज़्यादा पुराने हो जाते हैं या कुछ ऐसे नोट होते हैं जिन पर सात सौ छियासी लिखा रहता है या दोस्तों कुछ यूनिक नंबर होते हैं, जैसे आपने कुछ ऐसे नोट देखे होंगे जिस पर सीरियल नंबर ज़ीरो ही है। तो दोस्तों इस प्रकार से या श्री माता वैष्णो देवी का हो गया या पॉपुलर नोट जिसको हम ट्रैक्टर वाला नोट बोलते हैं, आपने इसके बारे में बहुत सारी अफवाहें सुनी होगी कि कोई बोलता है कि आपको एक करोड़ रुपए मिल सकते हैं, कोई बोलते हैं कि आपको हम पचास लाख दे देंगे। तो इसके बारे में मैं भी आपको इस वीडियो के अंदर संपूर्ण जानकारी दूंगा। तो दोस्तों सबसे पहले इसका प्रोसीजर यही है कि इस वीडियो के अंदर आपको कहीं पर भी एक नंबर दूंगा, इसलिए अगर आप सच में अपने पुराने नोट और सिक्के बेचना चाहते हो तो आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक पूरा देखिए, अपना टाइम निकाल कर देखिए, जहाँ पर आपको संपूर्ण जानकारी मिल जाएगी। और साथ ही में आपको ये भी जानने को मिलेगा कि जो आपके नोट और सिक्के बिकने वाले हैं आपको कितने पैसे मिलेंगे। तो दोस्तों चलिए बिना देरी करते हुए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। और अगर आप यहाँ पर भारत के किसी भी राज्य से बिलोंग करते हो तो दोस्तों यहाँ पर आपके पास में दो ऑप्शन रहेंगे कि आप घर पर बैठे ही नोट और सिक्के बेच सकते हो। और दोस्तों दूसरा ऑप्शन आपके पास में ये कि आप old coin buyer के अंदर भी आकर, मतलब जो old coin exhibition रहता है वहाँ पर भी आकर आप अपने नोट और सिक्के वो बेच सकते हो। भाई और बहनों, आप में आपको इनमें से जो भी आप पसंद आता है आप उस पर जाकर अपने नोट और सिक्के बेच सकते हो और बैंक खाते के अंदर अच्छी खासी रकम प्राप्त कर सकते हो। दोस्तों मैं आपको एक बताना चाहूँगा कि दसवीं क्लास में एक छोटे से बच्चे ने मुझे कांटेक्ट किया था और मैं आपको जेन्युइन बता रहा हूँ कि उसने बोला कि मेरे पास में सिर्फ दो सिक्के और पाँच नोट हैं, मैं गरीब परिवार से बिलोंग करता हूँ, मेरे मम्मी पापा किसान हैं, अगर मैं नोट और सिक्कों को बेच देता हूँ तो मुझे यहाँ पर कितने पैसे मिलेंगे। मैंने बोला दोस्त आप चिंता मत कीजिए, मैं old coin buyer से कांटेक्ट करता हूँ और यहाँ पर आपको दो से तीन दिन के अंदर बता दूँगा कि आपको कितने पैसे मिलेंगे। दोस्तों आपको रियल में बताऊंगा तो दोस्तों आपके होश उड़ जाएंगे। उस बच्चे के पास में जो नोट और सिक्के थे उनको 25 लाख रुपए वो मिल चुके हैं। प्लीज़ दोस्तों ऐसे फ्रॉड लोगों से बच के रहिए जहाँ पर आपको मतलब कोई भी ऐसे फ्रॉड स्कीमिंग करता आपके साथ में, आपके साथ में धोखाधड़ी भी कर सकता है। तो दोस्तों बिना देरी करते हुए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर आपको स्टेप वाइज करके पूरी जानकारी देते हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो दोस्तों हम आपके फ़ायदे के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो यहाँ से सब्सक्राइब कर दीजिए, घंटी पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन दबा लीजिए। और छोटी सी विनती करूँगा कि हमारी मेहनत के लिए वीडियो को यहाँ से आप लाइक कर दीजिए और शेयर के बटन पर क्लिक कर दीजिए आपको 10 से 15 ग्रुप में, और जो आपके पास में दोस्त हैं उनसे आप मतलब शेयर कर दीजिए ताकि उनके भी यहाँ पर रियल बायर से कांटेक्ट हो सकें, उनके नोट और सिक्के बिक सकें। और कमेंट पर क्लिक करके आपके पास में कोई भी नोट और सिक्का है तो आपको यहाँ पर कमेंट कर देना है। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो thank you sir ji for your notification. यहाँ पर आप देख सकते हो बाल कृष्णा जी। तो दोस्तों इस प्रकार से आपके पास में जो भी नोट और सिक्के हो वो नोट और सिक्के और आप कौन से स्टेट से बिलोंग करते हो दोस्तों वो आपको कमेंट कर देना, जिससे आपको जल्द से जल्द रिप्लाई मिलेगा और आपके नोट और सिक्के बिक जाएंगे। चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो, आपको मैं कुछ पुराने पैसे दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर आपको एक पैसे से लेकर 25 पैसे तक सारे सिक्के वो देखने को मिल जाएंगे। आप यहाँ पर सबूत के साथ में देख सकते हो, ताकि दोस्तों यहाँ पर आपको भरोसा हो चुके हैं। यहाँ पर एक पैसे, दो पैसे, दो, तीन, पाँच, दस हो गया दोस्तों, यहाँ पर दस, बीस हो गया, बीस हो गया और यहाँ पर आप देख सकते हो पच्चीस पैसे, पच्चीस पैसे और गेंडे वाले कोइन। तो दोस्तों आपको इनमें से कोई भी नोट मतलब कोई भी सिक्का है तो ये आपको पाँच लाख रुपए सिर्फ एक सिक्के की कीमत दिला सकता है और वो भी दोस्तों एकदम सही तरीके से होना चाहिए। अगर आपके पास में इस टाइप से दो रुपये का सिक्का है जहाँ पर आपको भारत का उच्च न्यायालय लिखा हुआ है और यहाँ पर इस प्रकार से यहाँ पर 1950 से 2000 तक का सन का सिक्का है तो ये आपको चार लाख रुपए दिलवाएगा। और अगर आपके पास में इस टाइप से मतलब कुछ जानवर या पक्षी की फ़ोटोज हैं या कुछ ऐसे गणित के नंबर लिखे हुए हैं तो भी दोस्तों यहाँ पर आपको दस लाख रुपए दिला सकते हैं। यहाँ पर आप ऐसे दस रुपये का सिक्का देख सकते हो इस प्रकार से डिज़ाइन का, तो इंडियन रुपीज़ दस रुपये अशोक स्तंभ की आकृति जो दोस्तों आपको नौ से दस लाख रुपए दिला सकता है। दोस्तों ये हैं पाँच रुपये का सिक्का, दोनों साइड के अंदर यहाँ पर फूल रुपये उन्नीस सौ निन्यानवे और ये दोस्तों आपको पंद्रह से बीस लाख रुपए दिला सकता है। ये है दोस्तों यहाँ पर पाँच रुपये का सिक्का जहाँ पर आपको दो हज़ार चार और नीचे डॉट लिखा हुआ मिल जाएगा। दोस्तों ये सिल्वर कलर का सिक्का है जो यहाँ पर आपको अठारह से नाइनटीन लाख रुपए यानी उन्नीस लाख रुपए यहाँ पर दिलाएगा। अगर आपके पास में इस टाइप से नया पाँच रुपये का सिक्का है तो भी दोस्तों यहाँ पर आपको नौ से दस लाख रुपए आसानी से मिलना शुरू हो जाएंगे। विशेषकर दोस्तों पुराने नोट और सिक्के बेचने के लिए आप वीडियो को आगे देखिए और आप जब फ़ोटोज़ भेजती हो तो आपको बढ़िया तरीके से भेजनी है। बाकी आप यहाँ पर देख सकते हो ये एक ऑफिशियल वेबसाइट है, आप इस पर जाइए ताकि आपको और भी फ़ायदा होगा। ये रियल वेबसाइट है W W dot old currency value dot in. आप यहाँ पर देख लीजिए, मैं आपको जूम करके और भी समझा देता हूँ ताकि आपको यहाँ पर और भी फ़ायदा हो सके। तो आप देख सकते हो W W dot old currency value dot in ये ऑफिशियल वेबसाइट है। बाकी आप चैनल के अबाउट में जाकर भी इसके बारे में जान सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है रुपीज़ नाइनटीन एट्टी फाइव और यहाँ पर एक एच मिनट मार्क है, दोनों साइड के अंदर फूल हैं जहाँ पर आपको पंद्रह लाख रुपए वो आसानी से मिल सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके पास में इस टाइप से एक रुपये का सिक्का है तो यहाँ पर भी ऑफिशियल वेबसाइट है W W dot old currency value dot in. यहाँ पर आप देख सकते हो नाइनटीन सेवेंटी टू।
यहाँ पर स्टार होना चाहिए। तो दोस्तों ये आपको चार से पाँच लाख दिलवा सकता है। और यहाँ पर देख सकते हो हमारे जो भाई बहन है वो हमें इस प्रकार से व्हाट्सएप पर भेज रहे हैं। ये दस रुपये का शालीमार गार्डन वाला नोट है, दस रुपये का नाव वाला, दो रुपये का नोट है और इस प्रकार से कुछ फटा हुआ है तो आपको सेवेंटी फाइव परसेंट इसकी कीमत मिल जाएंगी। यहाँ पर आप बहुत सारे सिक्के देख सकते हो। तो दोस्तों मैं आपको कुछ बात बताना चाहता था पुराने नोट और नोटों के बारे में। जैसे दोस्तों ये दो रुपये का नोट है, यहाँ पर आप नंबर देख सकते हो fifty A six two five zero seven four. अगर इस जगह पर सात सौ छियासी लिखा हुआ है तो आपको अच्छी कीमत मिलेगी। या पर पूरे सीरीज नंबर ऐसे वन वन से लेकर या टू टू से लेकर थ्री थ्री से लेकर हैं। ये जो ये वाले सीरियल नंबर है जिसमें ये वाले सीरियल नंबर है, अगर वो सारे के सारे जीरो हैं तो दोस्तों इसे बोलते हैं कि यूनिक नंबर होना या किसी भी नोट का फैंसी नंबर होना, जिससे जो RBI बैंक रिकमेंड करता है कि वो वापस भी लेता है। Old coin buyer हो गया या old coin exhibition हो गया, जहाँ पर इनके नोटों की कीमत आपको हमेशा ज़्यादा ही मिलती है। यहाँ पर आप देख लीजिए, मुझे यहाँ पर इस प्रकार से भी बहुत सारे लोगों ने भेजा है। तो उन्होंने यहाँ पर पूरी डिटेल लिखी हुई है, nineteen fifty seven L K G new पचास एट सिक्स का यहाँ पर आर एस देख सकते हो। तो दोस्तों आप भी इस प्रकार से भेजो, अगर आपको नहीं पता है तो आप सिर्फ फ़ोटोज भेज दीजिए नोटों की, इतना ही बहुत है दोस्तों। बाकी मैं आपको यहाँ पर हेल्प या मदद कर दूंगा। और इस प्रकार से भी देख सकते हो, तो ये भी आप हमें भेज सकते हो महात्मा गांधी वाले, ये आप एक एक करके देखते सही है। दोस्तों ये हैं प्लेटिनम जुबली भारतीय वायुसेना इंडियन एयरफोर्स नाइनटीन थर्टी टू दो हज़ार सात और यहाँ पर आप प्लेटिनम जुबली की फ़ोटो देख सकते हो। तो ये दोस्तों आपको यहाँ पर सात लाख रुपए है वो दिलवा सकती हैं। तो दोस्तों ये भी आप सभी के लिए बड़ी खबर है कि आपको सात लाख मिलेंगे। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो कि यहाँ पर इंदिरा गांधी बीस पैसे, इंदिरा गांधी वाला ये कुछ दिल्ली का हो गया। ये दोस्तों यहाँ पर हनुमान जी का सिक्का है, आप ध्यान से देख लीजिए। ये हैं हनुमान जी का सिक्का जो एक पहाड़ को उठाकर लिखे जाते हैं, जो आपने रामायण में पढ़ा होगा। तो दोस्तों इस प्रकार से सिक्के हमेशा कुछ मंदिरों में लिए जाते हैं और वहाँ पर भी आपको ज़्यादा पैसे मिलते हैं। तो दोस्तों आप में से कोई भी पुराने नोट और सिक्के बेचना चाहते हो तो आज की इस वीडियो के अंदर आपको कंप्लीट जानकारी मिल चुकी है। तो दोस्तों आप हमें इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हो और अपने नोट और सिक्कों को यहाँ पर बेच सकते हो। जय हिंद, वंदे मातरम।